मुंबई के गोरेगांव इलाके में फिल्म सिटी रोड पर the girl नामक फिल्म की शूटिंग के दौरान एक स्टंट सीन फिल्माया जा रहा था। स्टंट के दौरान एक कार को पलटकर एक निश्चित जगह पर पलटना और घिसटते हुए रुकना था, मगर कार अपने स्थान पर पलटने व रुकने की बजाय स्टंटमैन ने कंट्रोल खो दिया और कैमरा की ट्रॉली और वहां खड़े एक टेम्पो से जा टकराई। इस घटना में एक कैमरा अटेंडेंट घायल हो गया, उसकी जानकारी सामने आई है।
मुंबई के गोरेगांव इलाके में चल रही एक फिल्म की शूटिंग के जरिए तब आफत टूट पड़ी जब एक स्टंट सीन शूट करते समय स्टंटमैन का नियंत्रण कार पर से छूट गया और कार पलटी मारते हुए इस सीन को शूट कर रहे कैमरा ट्रॉली से टकरा गई। इस घटना में वहां खड़े लोग बाल बाल बच गए, जबकि सीन की शूट करने वाला कैमरा अटेंडेंट इस घटना में घायल हो गया। फिल्म सिटी में the girl नामक फिल्म की शूटिंग चल रही थी। इस दौरान ये हादसा हुआ, जबकि ये पूरी घटना का वीडियो बुधवार सुबह वायरल हो गया है, जिसमें यह हादसा कितना भीषण हो सकता था इसका अंदाजा लगाया जा सकता है।